टीबीएन न्यूज़ हरियाणा पर इस वक्त की बड़ी खबर आप देख पा रहे हैं फतेहाबाद के टोहाना क्षेत्र से, जहां पर कल आई तेज तूफान ने कहर बरपाया है और आप तस्वीरों में देख पा रहे हैं टोहाना क्षेत्र की तस्वीरें हैं, जहां पर ट्रांसफार्मर है वो दूर जाकर गिरे हैं। इसके अलावा काफ़ी संख्या में जो बिजली के पोल है वो टूट गए। इसके अलावा तस्वीरों में देख रहे हैं हाई वोल्टेज की जो बड़े बड़े जो टावर थे वो गिर गए हैं, जिसके चलते जो बिजली की व्यवस्था है उसके अंदर जो है गड़बड़ आ गई है, जिसके चलते अब बिजली की व्यवस्था सुचारू रूप से शुरू होने के लिए टाइम लगेगा। Tohana Breaking News पर SDO कुंडू साहब ने जो अपील करते हुए फ़ोटो शेयर की है और लिखा है कि सभी जो ग्रामीण है या शहरवासी है वो बिजली कर्मचारियों को कोऑपरेट करें, सहयोग करें, क्योंकि जो व्यवस्था को फिर से सुचारू रूप से करने के लिए टाइम लगेगा, क्योंकि जो बिजली के पोल है काफ़ी संख्या में वो टूट गए हैं। इसके अलावा जो ट्रांसफार्म है वो गिर गए हैं, जिसके चलते बिजली की सुचारू रूप से व्यवस्था अभी नहीं हो पाएगी, जिसके लिए थोड़ा टाइम लगेगा। SDO साहब ने अपील करते हुए लिखा है कि सभी आमजन सहयोग करें ताकि बिजली व्यवस्था को दोबारा सुचारू रूप से करने के लिए काम किया जा सके। आपको बता दें कि जो तस्वीरें आप देख पा रहे हैं टोहाना क्षेत्र के अंतर्गत ये तस्वीरें हैं, जहां पर पोल है वो उखड़ गए हैं, खेतों में पोल उखड़ गए हैं। इसके अलावा जो ट्रांसफार्मर है वो टूट गए हैं, गिर गए हैं। इतना ही नहीं, वो बड़ी हाई वोल्टेज जो आप तस्वीरों में देख पा रहे हैं, ये टावर गिर गए हैं, जिसके चलते जो बिजली की मुख्य सप्लाई जहां से आती है वो बाधित हुई है। तो आपको बता दें, और टीबीएन न्यूज़ भी आपसे अपील करता है कि आप जो शांति व्यवस्था बनाए रखें, क्योंकि बिजली सुचारू रूप से सप्लाई आने के लिए टाइम लग सकता है, क्योंकि ज़्यादा नुकसान हुआ है और सभी पोल्स को उठाने के लिए फिर से दोबारा से सुचारू रूप से चलाने के लिए टाइम लगेगा। और बिजली कर्मचारियों का आप सभी सहयोग करें, क्योंकि अगर सहयोग करेंगे तो जो व्यवस्था है वो जल्दी बन पाएगी। तो तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं टोहाना क्षेत्र की। तस्वीरें देखकर आप अंदाज़ा लगा लीजिए कि तूफान का कहर कितना बरसा है और आप देख सकते हैं किस प्रकार जो ट्रांसफार्मर है वो दूर जाकर गिरे। इसके अलावा बिजली के पोल उखड़ गए। इसके अलावा जो पेड़ है वो काफ़ी संख्या में गिर गए हैं, कहीं पर हाई वोल्टेज तारों पर और कई सड़कों पर।